दोस्तों, हम बात करने वाले हैं बहुत ही बेहतरीन प्लान के, जैसा कि आप स्क्रीन पर देख रहे होंगे, इसी प्लान को आज हम डिस्कस करेंगे, जिसका साइज़ है 28 क्रॉस 36 मतलब 28 बाई छत्तीस में हाउस प्लान डिज़ाइन किया है। हमारे एक सब्सक्राइबर थे, उनके कहने पर इस मॉडल को डिज़ाइन किया, बहुत ही बेहतरीन प्लान है। यहाँ पर आपको सारी व्यवस्थाएँ मिलती हैं, लेटरिन, बाथरूम वगैरह, बेडरूम वगैरह, सब कुछ। एक पर्याप्त जगह होती है अट्ठाईस multiply thirty six house plan design करने के लिए। तो इसी मॉडल को डिस्कस करेंगे पूरा स्टेप बाय स्टेप। आप देख पा रहे होंगे, मैं जूम करके इसको थोड़ा सा दिखा देता हूँ, इसमें आपको रियलिस्टिक व्यू लगे। ये दोस्तों रेलिंग का पार्ट है जो आप देख पा रहे होंगे, यहाँ से स्टार्टिंग से लेके पूरी रेलिंग है, सिंपल सी रेलिंग डिजाइन की है दोस्तों। ये आप देख रहे हैं, ये स्टेयर्स हैं जो ऊपर आई, जिसको ढक दिया है मैंने, और साथ साथ ये आपका फ्रंट पूरा व्यू है, आप देख पा रहे होंगे। तो इसी मॉडल को डिस्कस करेंगे। जैसा भी आपको ये मॉडल लग रहा हो हमें कमेंट करके बताएं, वीडियो को लाइक शेयर जरूर कर दें। अगर आपने अभी तक स्मॉल हाउस प्लान को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ जरूर सब्सक्राइब कर लें। दोस्तों यदि आप हमारी पेड सर्विस का यूज़ करना चाहते हैं तो आप हमारी पेड सर्विस का भी यूज़ कर सकते हैं। मैंने एक पेड सर्विस यूज़ की, स्टार्ट की है, जिसका नंबर आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगा, हमारा व्हाट्सअप नंबर है, आप हमें वहाँ कांटेक्ट करें, मैं आपसे बात करूंगा और आपके अकॉर्डिंग जो भी आप घर, रेस्टोरेंट, स्कूल जो भी डिज़ाइन करवाना चाहते हैं आपका डिज़ाइन किया जाएगा। तो पूरा डिटेल के साथ वहाँ पर टू डी और थ्री डी मैप डिस्कस किए जाते हैं, इसके बाद आपको वो प्रोवाइड किया जाता है। तो आप उसके लिए हमारा नंबर व्हाट्सअप से डिस्क्रिप्शन से निकाल कर व्हाट्सअप कर सकते हैं। तो जो आज का मॉडल है चलो डिस्कस कर लेते हैं। तो सबसे पहले इसके मैं आपको ग्राउंड फ्लोर पर ले चलूँगा। ये इसका दोस्तों ग्राउंड फ्लोर है, आप देख रहे हैं, उसमें मैं जूम करता हूँ जिसमें आपको और रियलिस्टिक व्यू लगे। दोस्तों ये मैंने टेक्सचर यूज किया है, आप देख पा रहे हो वॉल पे, और ये विंडो है, और ये उसके ऊपर बरसात में पानी वगैरह ना जाए तो बनाया है। ये देख सकते हैं आप पूरा दो विंडो है, ये इसका मेन डोर है। इस मेन डोर से जैसे आप एंट्री करते हैं दोस्तों तो सबसे पहले आपको मिल जाती हैं स्टेयर्स, जो कि अंदर से आएगी और फिर अंदर को ही मुड़ जाएगी। इसके बाद ये आपका फ्रंट में एक बेडरूम मिलता है, जिसमें मैंने विंडो वेंटिलेशन के लिए बाहर दिया है। साथ साथ इसका डोर की बात करें तो ये आपका जो हॉल टाइप का बीच में मिल रहा है यहाँ से दिया है। यहीं से मैंने दोस्तों एक ये गेट दिया है और ये जो साइड में दिया है ये दोस्तों किचन है। किचन आपका फ्रंट में है, वेंटिलेशन का कोई प्रॉब्लम नहीं होगा क्योंकि मैंने फ्रंट से विंडो भी दिया है। तो ये आपका किचन हो गया, ये एक बेडरूम हो गया। दोनों के अगर हम डोर की बात करें तो आपके हॉल से दिए हुए हैं। इसके बाद जैसे आगे बढ़ते हैं, ये दोस्तों एक कंबाइंड लेटरिन और बाथरूम है। यहाँ पर बड़ा सा लेटरिन बाथरूम कंबाइंड, इसका डोर मैंने यहाँ से दिया है। अगर हम बात करें दोस्तों, ये वॉल सी आप एक देख रहे होंगे, थोड़ा छोटा सी स्पेस देख रहे होंगे, तो ये दोस्तों ऊपर के लिए मैंने बनाया है। आप यहाँ पर वेंटिलेशन के लिए जाल रखवा सकते हैं छत पे, जिससे आपका ये पूरा पोर्शन वेंटिलेशन इसमें होता रहेगा, कोई भी प्रॉब्लम आपको नहीं मिलेगी। तो यहाँ पर आप जाल रखवा सकते हैं, चार फीट चौड़ा और लंबाई पूरा दस फीट अप्रॉक्स। तो इसलिए मैंने यहाँ पर वॉल क्रिएट की है, इसमें सेपरेट आपको देखने को मिले।
तो ये तो पोर्शन। अब इसके बाद बात करते हैं पीछे की। तो पीछे दोस्तों आपको दो बेडरूम मिलते हैं, दो लेटरिन और दो लेटरिन मिलती है। इस रूम के लिए सेपरेट लेटरिन बाथरूम ये है दोस्तों, और इस वाले रूम के लिए भी सेपरेट लेटरिन बाथरूम ये है। ये दोस्तों जाल रखवाया है पीछे, जिससे आपका वेंटिलेशन आपका इस रूम में भी होता रहे, इसमें भी रोशनी आती रहे, और आपका जो लेटरिन्स बनी उनके लिए भी। यहाँ से आप जाल के नीचे जाएंगे, इस रूम से होते हुए दोनों में विंडो दिया है। और साथ साथ अगर आप इन लेटरिन और बाथरूम का डोर यहाँ से रखना चाहते हैं रूम से, तो आप रूम से रखें, अन्यथा आप जो यहाँ पर जाल रखा होगा उसके नीचे से भी साइड से यहाँ से रख सकते हैं। ये आप पर डिपेंड करता है। हालांकि मैंने यहाँ पर जो इनके लिए गेट क्रिएट किए वो रूम से ही क्रिएट कर दिए। तो दो आपको यहाँ पर बेडरूम पीछे मिलते हैं, एक बेडरूम आगे मिलता है, साथ साथ बड़ा सा किचन, लेटरिन बाथरूम और सेपरेट लेटरिन बाथरूम भी अलग मैंने डिज़ाइन कर दिए है प्रत्येक रूम के लिए। और साथ साथ ये आपका वेंटिलेशन के लिए जाल एक यहाँ पर, एक यहाँ, दो जाल, और ये पूरा आपका लिविंग हॉल टाइप का यहाँ पर मिल जाता है। तो ये 28 क्रॉस 36 का ग्राउंड फ्लोर है दोस्तों। जैसा भी आपको लगा हो हमें ज़रूर कमेंट करें। ये पूरा ग्राउंड फ्लोर आप देख पा रहे होंगे 28 क्रॉस 36 का। अब अगर हम बात करते हैं फर्स्ट फ्लोर पर, तो मैं आपको ले चलता हूँ इसके फर्स्ट फ्लोर पर। तो ये दोस्तों इसका फर्स्ट फ्लोर है, आप देख पा रहे होंगे यहाँ पर सिर्फ चारों तरफ मैंने बाउंड्री डिज़ाइन किया है और ये फ्रंट में बाउंड्री डिज़ाइन कर दिया, ये आप देख पा रहे होंगे रेलिंग जिसको बोल सकते हैं, और जो कि बहुत ही बेहतरीन, सिम जितना दोस्तों आप सिंपल चीज़ें रखेंगे वो ज़्यादा अच्छी लगती हैं। ये पूरा रेलिंग मैंने डिज़ाइन किया, आप देख पा रहे होंगे, मैंने ऑलरेडी पहले से दिखा रखा है। और पूरे घर में मैंने दोस्तों एक टेक्सचर लगा रखा है जो कि आपका स्टोन कलर का है आप, और ये आपका गुमटी है। अगर इसको हम ढक देते हैं तो ये मॉडल आपका पूरा रेडी होकर क्रिएट होकर तैयार हो जाता है। तो ये पूरा thirty twenty eight cross thirty six का प्लान था जो हमारे एक सब्सक्राइबर थे उनके कहने पर। तो मॉडल जैसा भी लगा हो आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं, साथ साथ वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कर दें। और यदि आप हमारे पेड सर्विस का यूज़ करना चाहते हैं तो हमारा नंबर आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगा, व्हाट्सअप नंबर है, आप मुझे कांटेक्ट कर सकते हैं। आपसे बात करके पूरा आपका डिस्कस किया जाएगा और आपका घर डिज़ाइन किया जाएगा। हालांकि वो दोस्तों एक पेड सर्विस है, आपको इसका विशेष ध्यान रखना है, वहाँ पर फ्री में मॉडल क्रिएट नहीं होते हैं। तो चलो इस वीडियो को यहीं ब्रेक करते हैं। तो स्मॉल हाउस प्लान से आप ज़रूर जुड़े जाएं और सब्सक्राइब कर लें चैनल को, वीडियो को लाइक शेयर जरूर कर दें। Thanks for watching.